नमो नारायण नमो नारायण नमो नारायण। बाईस फरवरी सन 2017 और बुधवार का दिन है। और ये कहने के लिए पुनः आपके सामने उपस्थित हूँ कि ज़िंदगी में ज़िंदगी का राज पाना चाहिए और ज़िंदगी में ज़िंदगी का राज नहीं पाया तो ज़िंदगी को ज़िंदगी से रोड जाना चाहिए। अद्भुत है मानव चोला और इसकी कदर करो, मुस्कुराओ और ज़िंदगी खुशियों से भरी रहे तो ओम शम शनिश्चराय नमः, ओम शम शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप करो। आँखों में देखो, इन आँखों में देखते हुए ये 20 मिनट मुझे दे दो और ये 20 मिनट ओम शम शनिश्चराय नमः। कुछ मित्रों ने मेरे से कहा कि दाती महाराज, प्रयासों के बावजूद भी हमेशा अपमान बहुत होता है, तो किसी भी गुरुवार के दिन स्वच्छ तांबे के लोटे में जल भर दीजिए, थोड़ा सा गंगा जल, थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिए। महादेव का ध्यान करते हुए ओम जटाधराय नमः, ओम हराय नमः, ओम शंभवय नमः, ओम महेश्वराय नमः, महादेव का ध्यान करिए। और भगवान शिव के शिवलिंग पर 108 बार इस मंत्र का जाप करते हुए अभिषेक जल से कर दीजिए। जल में हल्दी जरूर हो। अब करके देखिएगा, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। कुछ लोगों ने कहा दाती महाराज हमारी दुकान की प्रगति रुक गई, आमदनी रुक गई है, हम, हमारी आर्थिक स्थिति गिर गई है। जटा वाला नारियल ले लीजिए, जलगंगा जल का छींटा दे दीजिए। ओम लंबोदराय नमः, ओम विघ्नहर्ताय नमः, ओम गंग गणपतये नमः, ओम गणाध्यक्षाय नमः, ओम गौरी श्रुताय नमः, ओम गणपताय नमः। गणपति का ध्यान करते हुए लाल कपड़े में बाँध दीजिए। ओम एक दंताय च विद्महे गौरी पुत्राय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात्। गणेश गायत्री का जाप करते हुए दुकान के ईशान कोण में बाँध दीजिए और हर रोज 108 बार ओम गंग गणपते नमः इस मंत्र का जाप करते कुमकुम और केसर का तिलक नारियल पे जरूर करें, चंदन की धूप दिखाएँ। देखिए प्रतिष्ठा में प्रगति कैसे होती है। नमो नारायण। और बात करते हैं बुधवार के पंचांग की। फाल्गुन मास कृष्ण पक्ष की एकादशी, विक्रम संवत दो हजार तिहत्तर, बुधवार का प्रातःकालीन दर्शन पूर्व आषाढ़ चंद्रमा धनु राशि में है। अब बात उनकी करते हैं जिनका जन्मदिन है या फिर शादी की सालगिरह है।
22 फरवरी आपका जन्मदिन या शादी की सालगिरह, तो दाती महाराज की ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनि भगवान से मेरी प्रार्थना। 22 फरवरी आपकी शादी की सालगिरह है और पति पत्नी चाहते हैं कि पूरा साल खुशियों से बीते, तो हर रविवार के दिन श्रद्धानुसार जो किसी गाय को अपने हाथ से खिलाएगा, साल भर ये कर लीजिएगा, अद्भुत रहेगा आपका ये उपाय। यदि आपकी शादी की सालगिरह 22 फरवरी है तो। और 22 फरवरी आपका जन्मदिन है और निजगत कर्मों की वजह से आपको जीवन में परेशानियों का सामना करना पड़ा हो, प्रयासों के बावजूद भी पारिवारिक जीवन में सुख शांति नहीं, लाख कोशिशों के बावजूद परिवार लोग एक साथ नहीं बैठ पा रहे, तो हर रोज नित्य कर्म से स्नान उपरांत माँ भगवती दुर्गा के मंदिर में 9 अखंडित साबुत बादाम चढ़ाइए लगातार 43 दिन। किसी भी शनिवार को ये उपाय प्रारंभ करें, लगातार 43 दिन करें। हर रोज घर की पहली रोटी कुत्ते को अपने हाथ से खिला दीजिए। यदि संतान पक्ष कमजोर है, कैरियर में उठापटक है, नौकरी में समस्या है, तो लगातार 27 दिन शनिवार को प्रारंभ करें, लगातार 27 दिन लकड़ी के कच्चे कोयले 800 ग्राम अपने ऊपर से 7 बार उतार कर बहते पानी में प्रवाह करिएगा, कष्ट कम आएगा। अब मैं आपको ले चलता हूं ग्रह नक्षत्रों की दुनिया में। क्या कहते हैं ग्रह नक्षत्र, आपके लिए बात करूंगा बुधवार के राशिफल की। और सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वालों, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी और संत सानिध्य का सुअवसर मिलेगा, संतों का आशीर्वाद मिलेगा, सत्संग का लाभ मिलेगा, बौद्धिक कार्य में मान सम्मान मिलेगा, परिजनों के साथ दावत या पर्यटन के अवसर मिलेंगे, कारोबार की स्थिति ठीक रहेगी, पर संतान पक्ष पर थोड़ा सा देख लेना। नमो नारायण। क्या करें? मानव जीवन की सुंदरता इसी में है कि जिस संसार में हम रह रहे हैं उस व्यवस्था में सहयोग करना। इसलिए मानवीय दृष्टिकोण को जरा सा बढ़ाना बहुत जरूरी है आपका। संकीर्ण विचारधारा स्वच्छ समाज के लिए उचित नहीं है। मैं इतना ही कहूंगा, क्या ना करें, किसी भी बाहरी व्यक्ति के बहकावे में ना आए। न मनाए। बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि वालों समय थोड़ा सा प्रतिकूल नजर आ रहा है। क्रोध पर काबू रखें, नैतिकता का दामन पकड़ के रखें, क्योंकि आज विचार में कार्य संपन्न नहीं होंगे आपकी वजह से, कार्य क्षेत्र में बाधा आएगी आपकी वजह से। बहुत जरूरी नैतिकता का दामन पकड़ के रखना। संतान के व्यवहार से असंतुष्टि बढ़ेगी, मानसिक खिन्नता और कष्ट भी है। थोड़ा सा संयम और धैर्य से काम करें। भयभीत नहीं होना वृषभ राशि वालों, मैंने तो खाली संकेत दे रहा हूं, उपाय बड़ा सहज है। धुली रहर की दाल श्रद्धा अनुसार धुली लहरेदार सफ़ेद कपड़े में बांधकर किसी गरीब निर्धन विधवा स्त्री को दान में दीजिएगा, आपके लिए ठीक रहेगा। क्या करें? अपनी वार्ता और कार्यों को थोड़ा सा गोपनीय रखें। क्या ना करें? बहुत ज़रूरी है। अपनों के साथ वैमनस्य न हो आज के दिन। नमन है और बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों, ग्रह गोचर अनुकूल सितारों का शुभ संकेत। रुका हुआ कार्य बनेगा। साझेदारी के कार्य में विशेष लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। घूमने फिरने और मनोरंजन के अवसर प्राप्त होंगे। व्यावसायिक स्थिति अनुकूल रहेगी और दाम्पत्य सुख बढ़ेगा। क्या करें? नए वाहन या भूमि या भवन में पूंजी निवेश कर सकते हैं, नहीं प्रॉपर्टी आप खरीद सकते हैं, वाहन आप खरीद सकते हैं। कोई साझेदारी का कार्य है तो व्यर्थ की शंका साझेदार पर ना करें, नमूना रहे। वेश वृषभ और मिथुन की बात करी, कर्क सिंह कन्या की बात करी, लेकिन उससे पहले बुधवार का राहु काल और बुधवार की यात्रा। बुधवार का राहु काल दोपहर बारह बजे से लेकर डेढ़ बजे तक राहु काल का शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया, ये सलाह मेरी मर्जी आपकी। बुधवार के दिन पूर्व दिशा की यात्रा कारोबार की दृष्टिकोण से ठीक रहेगी, ऐसा लोग कहते हैं। मेरा ये कहना है कि समय और साधन बड़े बहुत बदल गए हैं, इसलिए किसी भी दिशा में यात्रा करें। बुधवार के दिन ओम गंग गणपतये नमः इस मंत्र का जाप करते हुए गणपति के आगे घी का दीपक जलाइए, 108 दुर्वा भेंट करिए और यात्रा पे निकलिए, यात्रा में कष्ट कम आएगा। और बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि वालों, ग्रह गोचर शुभ, अनुकूल सितारों का शुभ संकेत, पुरानी रोगों से छुटकारा मिलेगा, बीमारियों से मुक्ति मिलेगी, दवा काम करी और डॉक्टर को बीमारी समझ में आएगी। व्यर्थ की कर्जे से भी आज राहत महसूस होगी, स्वास्थ्य उत्तम बना रहेगा, ज्ञान और विज्ञान में रुचि बढ़ेगी, कारोबार के क्षेत्र में उन्नति होगी और धन लाभ होगा। आज मातृपक्ष का पूर्ण सहयोग और आशीर्वाद मिलेगा। नमो नारायण। क्या करें? कोई आवश्यक कार्य पिछले रुका हुआ है कई दिन, तो आज उसे पूर्ण करने का थोड़ा प्रयास करिए, आशा नजर आ रही है। क्या ना करें? अनजान लोगों की बातों में ना आए। नमो नारायण। और बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि वालों, गोचर ये कहना है कि बौद्धिक सफलता मिलेगी। आज आपकी कार्य करने की शैली और आपका विवेक आपको बहुत बहुत ही लाभ देगा। कारोबार में संघर्षपूर्ण स्थिति से छुटकारा मिलेगा। प्रिय कुटुंबियों से मेल मिलाप और सहयोग बढ़ेगा। आर्थिक लाभ से मन संतुष्ट रहेगा। हाँ, थोड़ा सा स्वास्थ्य नरम नजर आ रहा है, बाकी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। नमो नारायण। क्या करें? जिम्मेदारी पारिवारिक या सामाजिक, कोई भी हो, आज के दिन माइन्यूटली उस ज़िम्मेदारी पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। क्या ना करें, किसी के साथ भी विश्वासघात आज ना करें भाई, मैं तो कहता हूं कभी नहीं करें। नमन बात करते हैं कन्या राशि। कन्या राशि लोग ग्रह गोचर अनुकूल नजर नहीं आ रहा है, वाणी पर संयम और दोहरेपन से बचना होगा, और नहीं बचे तो बनते बनते कार्य बिगड़ जाएंगे, धन हानि होगी, मानसिक और शारीरिक थकान महसूस करेंगे, किसी निकट मित्र के रूठ जाने से नुकसान होगा और पारिवारिक जीवन तनावपूर्ण रहेगा। इसलिए बहुत जरूरी है जो मैंने कहा उस पर ध्यान दीजिए। छोटा सा उपाय, आज एक जटा वाला नारियल अपने ऊपर से सात बार उसारिए, दुर्गा कवच का सात पाठ करके माई के सिर चरणों में अर्पित कर दीजिएगा, कष्ट कम आएंगे। क्या करें, बहुत जरूरी है सफलता के लिए आज समझौतावादी नीति अपनाना। क्या ना करें, गुप्त रूप से कोई सौदा आज ना करें। नमो नारायण। कर्क सिंह कन्या की बात करी, तुला वृश्चिक धनु की बात करनी है, लेकिन उससे पहले वास्तु सलाह और आज का सुझाव। बरगद, पीपल, आम, मतलब जो जो घना फैलाव वाले वृक्ष है या नारियल, जैसे नारियल है, पाम है, इन्हें हल्की दिशाओं में नहीं लगाना चाहिए, जैसे ईशान है, उत्तर है, क्योंकि ये घर के ऊपर पड़ने वाली प्रातःकालीन सौर किरणों को रोकेगी और उससे ऊर्जा का प्रवाह रोक जाएगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। नमन है और बात करते सुझाव की। बुधवार का दिन है और लोगों ने मुझसे कहा, दाती महाराज, परेशानियों के निवारण के लिए और मनोनुकूल सफलताओं के लिए आज के हम लोग क्या करें? देखो भाई, आप सभी लोग आज के दिन नित्य कर्म से स्नान उपरांत उत्तर पूर्व कोने में मिट्टी के दीपक में गाय का दीप घी भरकर चमू का दीपक जलाइए और दिन भर यह अखंड जोत जलती रहे। जब आप जोत प्रज्वलित कर लें, हाथ में एक इलायची लीजिए, ओम गंग गणपतये नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करें, अपने ऊपर से सात बार इलायची को उतार के दीपक में डाल दीजिए, देखिए कैसा रहता है। नमो नारायण। और बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि उस समय उत्तम सितारों का शुभ संकेत, आसपास की स्थिति बड़ी उत्तम रहेगी, नौकरी में सफलता मिलेगी, कैरियर संबंधी परेशानी से छुटकारा मिलेगा, व्यवसाय बड़ा ही लाभदायक रहेगा, प्रशासनिक कार्य में सफलता हासिल करेंगे और साहस बड़ा उम्दा रहेगा।
अतिथि आगमन से मन प्रसन्न रहेगा और यात्रा भी सुखद रहेगी। क्या करें? वरिष्ठ अधिकारियों से तालमेल बहुत जरूरी है, सलाह मशवरा करके ही कार्य करें। क्या ना करें? वाणी की शालीनता भंग ना करें। नमो नारायण। और बात करते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों गोचर ये कह रहा है कि धन की प्राप्ति होगी, अपनों का साथ मिलेगा, कारोबार में अनुकूलता रहेगी, राजनीतिक वर्चस्व बढ़ेगा, संतान पक्ष ठीक रहेगा। बस आर्थिक क्षेत्र में परिश्रम की आवश्यकता होगी, परंतु स्वजनों के सहयोग से रुके हुए सारे काम बनेंगे। मित्रों और संबंधियों से भी लाभ मिलेगा। क्या करें? स्वजन तो आपको सहयोग करेंगे, लेकिन आज आपको स्वयं को अपनों की मदद करनी है, इस बात का ध्यान रखिएगा। क्या ना करें? कार्य की सफलता के लिए किसी के साथ दगा ना करें। नमन और बात करते हैं धनुराशि। धनुराशि समय उत्तम सितारों का शुभ संकेत। ग्रह गोचर की स्थिति बड़ी उत्तम है भाई, खुशहाली का संकेत दे रही ग्रह गोचर। व्यवसाय प्रगति से मार्ग प्रशस्त होंगे, धन लाभ होगा, मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी, बाधाओं से मुक्ति और अपनों का पूर्ण सहयोग मिलेगा। क्या करें? बहुत जरूरी है जीवन में आगे बढ़ने के लिए आज के दिन विवादित मुद्दों, मुद्दों को आज यहीं समाप्त कर दीजिए। क्या ना करें? दूसरों के कार्य में दखल अंदाजी ना करें। न मना रहे। तुला वृश्चिक धनु की बात करी, अब मैं मकर कुंभ और मीन की बात करूं, लेकिन उससे पहले उपाय और अद्भुत देसी नुस्खे। उपाय, यदि जीवन में सफलता नहीं मिल रही हो, हमेशा बाधाओं का सामना करना पड़ रहा हो, लाख कोशिशों के बावजूद भी लोग आपसे दगा कर जाते हो, मन बड़ा दिग्भ्रमित रहता है, क्या करूं और क्या नहीं करूं। आप अपनी जगह पर ठीक है, लेकिन हमेशा कहीं ना कहीं किसी न किसी से आपको नुकसान होता है। ऐसी अवस्था में ये उपाय सोमवार को प्रारंभ करें, लगातार 43 दिन रोज करें। जटा वाला नारियल ले लीजिए, छील लीजिए, चोटी रख लीजिए, शिव मंदिर में जाए। ओम उमा स्वरूपाय नमः, ओम उमा स्वरूपाय नमः, ओम शम उमा स्वरूपाय नमः, इस मंत्र का 108 बार जाप करके नारियल को अपने ऊपर से 7 बार उसारिए। नारियल को भगवान शिव के शिवलिंग के सामने फोड़ दीजिए और जल शिवलिंग पर अर्पित कर दीजिए, प्रसाद लोगों में बांट दीजिए। अब आप करके देखिएगा, कष्ट अवश्य मिटेंगे। नमूना और बात करते हैं अद्भुत देसी नुस्खे।
उदरशूल है, पेट पेट में दर्द है, आफरा है, हींग, सेंधा नमक और पीपल चूर्ण, काली मिर्च का चूर्ण, सौंठ का चूर्ण, ये सब बराबर मात्रा में ले लीजिए। और एक ग्राम सबको मिला करके एक ग्राम जल के साथ सेवन करिए, शिकायत दूर हो जाएगी। ये अद्भुत है, लेकिन डॉक्टर को जरूर दिखा देना भाई मेरे, डॉक्टर के साथ जाने में लापरवाही नहीं करें। और बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि वालों, चंद्रमा धनु राशि में बारहवें घर से गोचर करा। निजगत कर्मों की वजह से आज थोड़ा सा परेशानी का संकेत नजर आए, क्योंकि गोचर प्रतिकूल है। मानसिक परेशानियों में वृद्धि होगी, पारिवारिक स्थिति कष्टप्रद रहेगी, संयम और संतुलन बनाए रखना बेहतर होगा आज के दिन, क्योंकि आज गोचर अनुकूल नहीं है। व्यावसायिक क्षेत्र में भी समस्या का सामना करना पड़ेगा, ऐसा गोचर कर। लेकिन ये सब आपकी वजह से। आप अपने अत्यधिक आत्मविश्वास पर काबू रखें, बिना वजह किसी गरीब को नहीं सताए और बिना सोचे समझे किसी के पीछे नहीं पड़े। इस बात का भी ध्यान रखना बहुत जरूरी। छोटा सा उपाय है, ओम प्राम प्रीम प्रॉम शनैश्चराय नमः, इस मंत्र का श्रद्धानुसार दिन भर जाप करें। किसी निर्धन गरीब आदमी को भोजन जरूर कराइएगा, कष्ट कम आएगा। क्या करें? बुजुर्गों की मशवरे से काम करें। क्या ना करें? नवीन योजना में आज के दिन पूंजी निवेश ना करें। नमूने बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वाला समय अनुकूल है, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, कारोबार संबंधी परेशानियों का निवारण, कार्य क्षेत्र की जो अस्थिरता वो समाप्त होगी, धन लाभ के नए स्रोत की प्राप्ति होगी और कार्य क्षेत्र में आपका प्रभाव बढ़ेगा। क्या करें? साथ काम करने वालों से, पारिवारिक जनों से, मित्रों से और पड़ोसियों से थोड़ा सा मेलजोल बढ़ाइए, अच्छा रहेगा। क्या ना करें? भागदौड़ और परिश्रम से न घबराए, न मनाएं। और बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि वालों, ग्रह गोचर शुभ, व्यवसाय में अनुकूल फलों की प्राप्ति होगी, देश विदेश से व्यवसायिक प्रस्ताव और अनुबंध प्राप्त होंगे, आर्थिक सुख में वृद्धि होगी। क्या करें? सरकारी क्षेत्र में कि जो रुके हुए कार्य उसको पूरा करने का प्रयास करें। क्या ना करें? अपनी वाणी से किसी को कष्ट ना पहुंचाए। नमो नारायण। ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल जो ग्रह नक्षत्रों पर आधारित था। पुनः मेरा निवेदन, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपके पास है, क्योंकि ना मैं विवादों में पड़ता और ना मुझे दावे करने आते। मैं तो अपना अनुभव अपने आनंद के लिए आपको बांटने आता हूं, मुझे अच्छा लगता है बांटना। छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद भगवान गणपति को कैसे मनाए, पूजा और मंत्र, जीवन मंत्र और दर्शनों के लिए दाती धाम ले चलूंगा, लेकिन छोटा सा ब्रेक न मना रहे।
नमो नारायण। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। यदि संपूर्ण प्रयासों के बावजूद भी कार्य में विघ्न है, बाधाएं हैं, मनोकामनाएं हमेशा रुक जाती है, तो ये उपाय बुधवार को प्रारंभ करें और लगातार 40 बुधवार करें। बुधवार के दिन नित्य कर्म से निवृत्त हो स्नान उपरांत अपने पूजा स्थान में गणपति के श्री विग्रह के सामने गाय के घी का चौमों का दीपक प्रज्वलित करें। गणपति का ध्यान करते सात अखंडित साबुत सुपारी अपने पर सात बरस उतार कर दीपक में डाल दें। श्रद्धापूर्वक धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करें। गणपति का ध्यान करते हुए हरे रंग के धागे में 108 हरी दुर्वा की जड़ जल गंगा जल से पवित्र कर गणपति के गले में पहना दे। तत्पश्चात शुद्ध आसन पर बैठकर ओम एकदंताय नमः इस मंत्र की 3 माला जाप करें। संपूर्ण विघ्न और परेशानियों से आपको मुक्ति मिलेगी। नमो नारायण। बात करते हैं बुधवार के जीवन मंत्र की। गुरु महाराज जी की दया से ये अनुभव है जो ज्ञान उन्होंने दिया, ज्ञान के साथ रहने का सुअवसर मिला, उनकी कृपा से अभ्यास किया, बैठने का अवसर मिला, जो समझ में आया उनकी कृपा से वो आपके सामने रख रहा हूं कि क्या है अंधेरा। अनुपस्थिति, अब्सेंस है उजाले का, गैरहाजिरी है उजाले की, अंधेरा और कुछ नहीं है, कोई शक्ति नहीं है। प्रकाश एक शक्ति है, जहां उजाला होता है वहां अंधकार कभी नहीं रहता है। जहां प्रेम होता है वहां नफरत नहीं होती भाई, जहां ज्ञान होता है वहां अज्ञान नहीं होता है। लोग अंधेरे को मिटाने की बात करें, अरे भाई जो वहां है नहीं उसे आप हटाएंगे कैसे? अंधेरे को हटाने का एक ही तरीका है प्रकाश को लाना, और दुख को दूर करने का एक ही तरीका है कि तुम अपने भीतर में हृदय के पास आ जाओ, अंदर का सुख स्वतः ही जाग जाएगा तो दुख फिर कभी होगा नहीं। हृदय के पास भीतर का सुख, भीतर की संतुष्टि के साथ रहना बहुत जरूरी, और ये गुरु महाराज जी की कृपा से संभव है। नमो नारायण। है ज्ञान तो भजन करिए, नहीं तो दाती महाराज आपके साथ सेवा में हाजिर है। नमो नारायण। छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद प्रभु के दर्शनों के लिए दाती धाम। नमो नारायण। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। ये समय है प्रभु दर्शनों का, और दर्शनों के लिए चलते हैं दाती धाम।
नीलाञ्जन समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामार्तण्डसम्भूतं तं नमामि शनैश्चरम्। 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 नीलाञ्जन समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामार्तण्डसम्भूतं तं नमामि शनैश्चरम्।
नमो नारायण। आप सभी ने प्रभु दर्शन किया। पूर्ण आशा है कि दाता की अपार कृपा आप पे बरसेगी और आपका जीवन खुशियों से भरा रहेगा। मन चंगा तो काट होती मैं गंगा। मन की निश्चलता के साथ प्रभु के दर्शन आपने किए होंगे। गुरु मंत्र में आज इतना ही। कल पुनः गुरु मंत्र में जन्मदिन की शुभकामनाएं, जन्मदिन का उपाय, भगवान श्री हरि विष्णु को कैसे मनाएं, पूजा और मंत्र। गुरुवार का राशिफल, जीवन मंत्र सुझाव, देसी नुस्खे उपाय और वास्तु सलाह लेकर आऊँगा। लेकिन आज अपनी गलती, अपनी गुनाह और अपनी भूल की माफी मांगते अपनी वाणी में विश्राम दे रहा हूँ। नमो नारायण, नमो नारायण।